Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। फ्रेंड्स, जब भी आपका राजमा चावल खाने का दिल करे ना, तो आपको अलग-अलग बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आज हम एक ही पैन में दोनों चीज़ों को इकट्ठा बना रहे हैं और खाने में इतना टेस्टी है कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं इसे हम अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे और किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने पैन रख दिया और डाल दिए तीन चार बड़े चम्मच ऑयल, क्योंकि सबसे पहले हम लगाएंगे तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने लिए हैं कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने लिया है तेज पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी और जीरा। खड़े मसाले ज़रूर ऐड कीजिए, इनका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है और जो हमारा रेसिपी है ना, बहुत टेस्टी बनती है। तो इन्हें फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखिए कलर चेंज हो गया ना, तो अब डालते हैं इसमें हम अपने कटे हुए प्याज। तो दो प्याज हैं जिसे मैंने कट कर लिया है। अब इन्हें भी हमें अच्छी तरह से भुनना है। तो ज़्यादा कलर इसका चेंज नहीं करेंगे, हल्का सा ब्राउन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हल्का हल्का कलर इसमें ब्राउन आ चुका है। बस इसे ज़्यादा अब हमें और इसे फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम डालते हैं इसमें एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। मिक्स करते हैं इसे अच्छी तरह से। फ्रेंड्स, ये home made ginger garlic paste है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर अपलोड है। तो जब तक इसका कच्चा फ्लेवर नहीं ख़त्म हो जाता जिंजर गार्लिक का, तब तक हम इसे भून लेंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए जिंजर गार्लिक भी हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। तो अब हम डालते हैं इसमें हमारे ग्रेट किए हुए टमाटर। दो टमाटर हैं, तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं पहले, क्योंकि अब जाएंगे इसमें कुछ मसाले। तो मसाले देख लेते हैं कि हम इसमें मसाले कौन-कौन से ऐड कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, राजमा बॉईल करते समय भी मैंने उसमें नमक डाला था, तो इसमें भी मैं नमक डाल रही हूँ। तो नमक आप ध्यान से टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। तो लाल मिर्च भी मैंने ऐड कर दी है, ये भी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही है। तो थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ, यानी कि टर्मरिक पाउडर, और ये है कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर, और ये है गरम मसाला। तो मिक्स करते हैं। ये मैंने थोड़ी सी इसमें डाल दी है हींग। हींग बहुत ज़रूरी है, फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है। और अगर हम राइस खा रहे हैं ना, तो उसमें या राजमा भी बना रहे हैं तो हींग ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इससे बाई नहीं होती है। तो इसे हमें करना है अच्छी तरह से भुनना है। तो तीन से चार मिनट में ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है। मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। लो फ्लेम पर भुनिएगा मसाला, बहुत ही अच्छी तरह से भुन जाता है। तो मसाला हमारा बिल्कुल तैयार है। बस इसे अब हमें और कुछ नहीं करना है। अब हम क्या करेंगे, हमने जो बॉयल करके राजमा रखे हैं ना, उसे ऐड कर देंगे। तो रात भर मैंने भिगो कर रखे थे राजमा, और सुबह कुकर में तीन चार विसल मैंने इसे लगवा दी है। बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे राजमा बॉयल हो चुके हैं।
तो अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, अब इसे हमें हाई फ्लेम पर कम से कम दो से तीन मिनट ना भुनना है राजमा को। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इस तरह से भून कर देखिएगा। तो जब तक इसमें से ऑयल ना सेपरेट हो जाए ना, इसे भून लीजिएगा। तो फ्लेम हाई है इसकी बिल्कुल, और खुशबू भी बड़ी ज़बरदस्त आ रही है। आपको अलग अलग राजमा चावल बनाने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट से इस तरह से आप बनाइएगा और टाइम की भी बचत है और फ्लेवर वही वही स्वाद। तो क्यों ना हम इस तरह से बनाएं। तो ये राजमा हमारे अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो जितना मैंने चावल लिया है ना, उसका डबल हम पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दो गिलास मैंने पानी डाल दिया है, क्योंकि एक गिलास चावल का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं एक बार। झटपट से हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है, समय इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं लगता। तो आप इसे चाहे Rajma Chawal Pulao कहिए, जो मर्ज़ी इसको नाम दे दे दीजिए। तो ये मैंने चावल इसमें डाल दिए हैं। मिक्स करेंगे एक बार फिर। और फ्रेंड्स यकीन मानिए वही फ्लेवर आएगा, वही टेस्ट आएगा, बिल्कुल भी अलग नहीं है। आप इसे इसी तरह से भी खा सकते हैं, नहीं तो आप इसे दही के साथ खाएं, रायते के साथ, रात मतलब <laughs> साथ खाएं, जिसके साथ मर्जी खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दो हरी मिर्च भी डाल दी है, बॉयल आने देते हैं। तो बॉयल आ चुका है, ये देखिए। तो हाई फ्लेम पर तो बॉयल आ गया ना, अब इसकी फ्लेम हम कर देंगे बिल्कुल लो और इसे कर देंगे कवर और इसे अच्छी तरह से पकने देंगे जब तक ये बिल्कुल पक कर तैयार नहीं हो जाते। तो ये देखिए पाँच से छः मिनट लगे हैं और चावल हमारे बहुत ही खिले खिले बनकर तैयार हैं। तो इसे रेस्ट कर, करने के लिए थोड़ी देर रख देते हैं, फिर चेक करेंगे। तो रेस्ट हो चुका है। तो हरी मिर्च निकाल लेते हैं गार्निश के लिए, क्योंकि गार्निशिंग इसी से करेंगे। और हम कुछ पनीर के जो टुकड़े हैं ना, मैंने फ्राई कर लिए हैं, उनके साथ करेंगे। तो काफ़ी सारा धनिया डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, स्पून की जो बैक साइड होती है ना, उससे हल्का से ऐसे चला देते हैं। ये देखिए इस तरह से। और बहुत ही खिले खिले हमारे राजमा चावल बने हैं। फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए। एक बार इस तरह से बना के देखेंगे ना आप, बार बार इसी तरह से बनाएंगे जब भी आपका राजमा चावल खाने का दिल करेगा। तो ये देखिए नज़दीक से दिखा रही हूँ, देखिए ज़रा, आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। तो देर मत कीजिएगा, अगली रेसिपी अपने घर पर इसी को ट्राई कीजिएगा। खुशबू तो इतनी आ रही है ना, मैं बता नहीं सकती आपको, बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू है। सिंपल सी रेसिपी है। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।